Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, इस वीडियो के दो advanced english structures की मदद से हम ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस english में बोलना सीख जाएंगे, जैसे कि तुम कहते हो तो हम मान लेते हैं, वो कहता है तो हम उसके साथ चलने को तैयार हैं, बात यह है कि वो किसी और को पसंद करती है, बात यह है कि हम कल नहीं आ सकते। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले वाले structure से, जिसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है if. If के बाद सेंटेंस का सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद से या फिर सेज, इन दोनों में से कोई एक आता है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो सेज आता है, जैसे कि she says, he says, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो से आता है, जैसे कि आई से, यू से, वी से, दे से। इसके बाद सो आता है, इसके तुरंत बाद कॉमा लगाते हैं लिखते वक्त, और लास्ट में आता है हमारा मेन सेंटेंस, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मीनिंग अच्छे से क्लियर हो जाए। तुम कहते हो तो हम मान लेते हैं, या फिर अगर तुम कहते हो तो हम मान लेते हैं। If you say so we will accept. If you say so we will accept. यहाँ पर देखिए रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आया है इफ, इसके बाद सब्जेक्ट आया है यू, इसके बाद से सो आया है। जो हमारा सब्जेक्ट है यू, ये प्लूरल है, इसलिए हमने इसके आगे से का यूज़ किया है। और इसके बाद जो हमारा मेन सेंटेंस है हम मान लेते हैं या हम मान लेंगे, इसकी english translation आ गई है we will accept, और हमारा सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है तुम कहते हो तो मैं उससे बात करूंगा। If you say so I will talk to her. If you say so I will talk to her. वो कहती है तो हम तुम्हें एक और मौका दे देंगे। If she says so we will give you another chance. If she says so we will give you another chance. यहाँ पर देखिए जो she subject है ये सिंगुलर है, इसलिए हमने इसके साथ सेज का यूज किया है। वो कहता है तो हम उसके साथ चलने को तैयार हैं। If he says so we are ready to go with him. If he says so we are ready to go with him. मैं अगर कहूँ तो क्या तुम उसे माफ कर दोगे? If I say so will you forgive him. If I say so will you forgive him.
सो गाइज, ये था आज का पहले वाला structure जो कि आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अब देखिए आज का सेकंड वाला structure जो कि है बात ये है का। इसको english में बोलने के लिए द थिंग इज का यूज़ किया जाता है। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है द थिंग इज, जिसका मतलब है बात ये है। इसके बाद आता है कॉमा लिखते वक्त और इसके बाद हमारा मेन सेंटेंस आता है जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए जिससे आपको इसका मीनिंग भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। बात यह है कि वो किसी और को पसंद करती है। The thing is she likes someone else. The thing is she likes someone else. यहाँ पर देखिए सबसे पहले आया है द थिंग इज, इसके बाद हमारा मेन सेंटेंस जो कि है वो किसी और को पसंद करती है, इसकी english translation आ गई है शी लाइक्स समवन एल्स और हमारा सेंटेंस हो गया है कंप्लीट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है बात यह है कि कल हम नहीं आ सकते। The thing is we can't come tomorrow. The thing is we can't come tomorrow. बात यह है कि वो बहुत झूठ बोलता है। The thing is he lies a lot. The thing is he lies a lot. बात यह है कि उसे खाना बनाना नहीं आता। The thing is she doesn't know how to cook. The thing is she doesn't know how to cook. बात यह है कि मैं दो दिन की छुट्टी लेना चाहता हूँ। The thing is I want to take a leave for two days. The thing is I want to take a leave for two days. So guys, ये थे आज के दो बहुत ही यूजफुल advanced english structures जो कि आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। तो आपकी स्क्रीन पर अब जो ये दो सेंटेंसेस हैं ये आपका होमवर्क है। इनको आप ट्रांसलेट कीजिए english में और कमेंट करके मुझे अपना आंसर ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।